हेलो फ्रेंग्स वेलकम प्यक्टू में चैनल तो आज मैं आप सबको दिखाऊंगी कि फ्रेज पत्तों को लेकर घर पे हम केसे महंदी बनाएंगे तो चलिए देखते हैं तो ये जो प्लांट्स में दिखा रही हूँ आपको ये है बालसम यानि गुल महंदी का प्लांट तो इसकी पत्तों को लेकर हम आज महंदी बनाएंगे हमारी दादी आमा की जमाने से लेकर आज तक इसकी पत्ते को इस्तिमाल करके लोग महंदी बनाते थे और अपने हातों में लगाते थे आज भी गाउं में बहुत सारे लोग इसकी पत्तों को इस्तिमाल करके महंदी बनाते हैं और लगाते हैं बहुत सारे लोगों को पता होगा कि इसकी पत्तों को लेकर मेहंदी बनाया जाता है पर जो लोग नहीं जनते हैं मेरे वीडियो देखने के बाद आज उन्हें भी पता चल जाएगा इसका फूल देखने के लिए जितना ही सुन्दर है इसका रंग उतना ही गहरा है ये एक सिजनल प्लांट है इसे एक बार लगाओगे तो हर साल रेनी सीजिन में ये आपने आप ही उख जाता है आज कल ये नरसरी में भी आभेलेबल हो जाता है तो आप चाहे तो नरसरी में से ला सकते हैं बाजार की मेहंदी की तुलना में ये काफी सेब्टी है क्यूंकि इसमें कोई भी केमिकाल्स नहीं डाला जाता है और बाजार की मेहंदी की तुलना में इसका रंग बहुत दिनों तक हातों में रहता है ये बहुत सारे कलर्स में आते हैं मेरे बाक्याड में इसका बहुत सारा कलर है इसका फूल बिल्कुल छोटे-छोटे गोलाब की जिसा दिखता है तो इसमें से कुछ पत्ते को मैं अब तोड़के लूगी तो मेहंदी बनाने के लिए क्या-क्या चीजे चाहिए मैं आप सबको दिखा देती हूँ एक बार तो ये है बल्सम यानि गुल-मेहंदी का पत्ता जो मैं तोड़के लाई हूँ ये है पान का डंठल ये है कथा जो पान में कलर के लिए डाला जाता है और ये है लेमान इसका बीज को मैंने निकल लिया है तो ये सारी चीजे डालने से मेहंदी में अच्छा कलर आता है तो ये बिल्कुल नाच्राल वे में बनाया जाता है तो इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है तो हम पहले मिक्सी की कॉप में पत्तों को तोड़कर डाल देंगे गाओं में लोगी से सिल्वर्टे में पीस कर लगाते हैं अब मैं इसमें डाल दूँगी कथा पान की डंठल को इस तरह से तोड़के हमें डालना है और अब मैं डाल दूँगी लेमन का जूस आप चाहे तो इमली भी डाल सकते हैं इसमें हम पानी बिल्कुल भी आड नहीं करेंगे तो ये देखिए मैं आप मिक्सी में इसे पीस लिया है तो मेंडी हमारी बन कर रड़ी हो गई है तो मैं आप सबको लगा कर दिखा देती हूँ आप चाहे तो कौन का इस्तेमाल कर सकते हैं पर मैं आप सबको दिखाने के लिए इसे ही लगा देती हूँ लिए चाहे तो काय दोबन है मैं आपस्पचर्ण आप मैंज पर दूद सम्याओ उडोफ हन कि आप सबको दो के तो किस्ते हैं पर स्फ़खज कि लगा कि अचरते हैं और स्जमें पिसाना Exactly 25 human तो ये देखिए मेहंदी को लगत टाइम मेरे हातों में किसे कलर आ गया है तो मेहंदी अब मेरी लग गई है आप चाहे जितना टाइम इसे रख सकते हैं जितना टाइम रखेंगे कलर उतना ही गहरा आएगा तो मैं आप सबको दिखाने के लिए थोड़ी टाइम के बाद इसे निकल देती हूँ पर आप इसे बहुत टाइम तक रखेंगे तो ये देखिए इतने कम समय में इतना अच्छा कलर आया है तो आप इसे और ज़्यादार समय रखेंगे तो और भी अच्छा कलर आएगा तो आप सबको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेट करके जरूर बताईएगा मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेर करना मत भुलिएगा बेल आइकन को भी जरूर तपहिएगा ताकि सारी नोटिफिकेसन आप सब के पास पहुंच सके तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे तब तक के लिए थांक्यू, बाइबाइ